मंगल मैत्री आप सभी को कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज के हमारे पाठ का नाम है वन के मार्ग में, जिसके लेखक हैं तुलसीदास जी। ये तुलसीदास जी के कवितावली के अयोध्या कांड से लिया गया है, जहाँ पर ये दृश्य है कि रामचंद्र, लक्ष्मण और सीता वन के लिए निकल चुके हैं। कुछ दूर उनको किसने छोड़ा था? मंत्री सुमंत ने। फिर वो पैदल चले थे। तो पैदल चलने के बाद का दृश्य यहाँ पर बताया गया है आपको दो चौपाइयों के माध्यम से। तो पुरते निकसी रघुबीर बधु धरी धीर दिए मग में डग द्वे। जैसे ही वो अयोध्यापुरी से निकली रघुवीर की बधु श्री राम की पत्नी, उन्होंने मग में यानी रास्ते में जब दो पग रखे यानी चलना शुरू किया, झलकी भरी भाल कनी झलकी और उनके मस्तक पर यानी माथे पर क्या झलकने लगी, पसीने की बूंदें आने लगी। पुट सूख गए मधुरा दरवे और उनके होठ क्या हो गए, सूख गए। फिर बूझती और फिर कहने लगती हैं, बार बार पूछती हैं श्री राम से, चलनो अब केतिक, अब कितना चलना है, पर्णकुटी करी हो कित है, हमारी जो पर्णकुटी है वो कहाँ है, कितनी दूरी पर है, अब हमें और कितना चलना है। तिया की लखी आतुरता पिया की अखियाँ अति चारु चली जल चुए। वो सीता की आतुरता को देखकर, उनकी थकावट को देखकर, थकान को देखकर कहते हैं कि लक्ष्मण तुम जल लेकर आओ, पहले जल ग्रहण करेंगे उसके बाद आगे की यात्रा शुरू करेंगे, ताकि सीता को थोड़ा सा आराम मिल सके। लेकिन अगले पैरे में आप पढ़ेंगे कि सीता कितनी अच्छी पत्नी थी, यानी कितनी समर्पित पत्नी थी। क्या करती हैं वो देखिए, जल को गए लखनु है लरिका परिखो पिय छाह घरीक है ठाड़े। जब तक लखन जल लेकर आते हैं तब तक आप कहीं छाया में बैठ लीजिए, विश्राम कर लीजिए थोड़ा सा, और इससे आपको और मुझे भी दोनों को आराम मिलेगा। पोछी पसेव बयारी करो। और क्या करती हैं सीता माता, श्री राम का पसीना पोंछती हैं और उनको हवा करती हैं। और उपाय पखारियो भुभुरी ठाड़े, और उनके पैर जो गरम गरम रेत पर क्या हो गए थे, आहत हो गए थे, उसको कहती हैं कि मैं जल से धो दूंगी जब जल आ जाएगा। उससे पहले क्या करती हैं, श्री राम का पसीना पोंछती हैं और उनको हवा करने लगती हैं। तुलसी रघुबीर पियाश्रम जानी के बैठी विलंब लोकंटक काढ़े। और तुलसीदास जी कहते हैं कि रघुबीर भी उनकी यह इतनी समर्पित भाव देखकर बड़े भावुक होते हैं और वो क्या करते हैं कि सीता माता के पैरों से कांटे निकालने का अभिनय करते हैं, यानी बहुत देर तक कांटे निकालते रहते हैं ताकि सीता माता को क्या मिल सके, आराम मिल सके, उनकी थकान थोड़ी सी दूर हो सके। जानकी नहा को नेह लखियो पुल को तनबारी बिलोचन ठाड़े। जब सीता जी ने राम का यह प्रेम देखा तो उनका शरीर क्या हो गया, प्रसन्नता से भर गया और उनकी आँखों में आँसू आ गए। जैसे ही श्री राम का इतना प्रेम भरा भाव देखा, यानी दोनों पति पत्नी एक दूसरे के प्रति क्या है, पूरे समर्पित हैं। इतनी सुंदर जोड़ी श्री राम सीता की थी। आज भी किसी की ऐसी समर्पित जोड़ी होती है तो उसको भी हम कहते हैं कि भैया ये राम सीता है, बिल्कुल। तो श्री राम और सीता तो पति पत्नी होकर एक दूसरे के प्रति इतना अच्छा भाव रखते थे। हमें अपने जीवन में हर किसी के प्रति अच्छे भाव रखने हैं। तो इस पाठ के माध्यम से हम यही सीखते हैं कि कैसे हमें अपने समाज में, अपने घर में, अपने परिवार में एक दूसरे के प्रति अच्छे भाव रखने हैं। यानी थके हुए श्री राम भी हैं और सीता जी भी हैं, लेकिन एक दूसरे के प्रति देखिए कितना अच्छा भाव रखते हैं कि श्री राम उनके कांट, पैरों से बहुत देर तक कांटे निकालते रहते हैं ताकि सीता माता को क्या मिल सके, आराम मिल सके। और लक्ष्मण और श्री राम और सीता माता भी इतनी थकी होने के बावजूद उनको हवा करती हैं, उनके पसीना पोंछती हैं और उनके पैर धोने तक की बातें करती हैं। तो हमें भी ऐसा ही अपने घर के प्रति, समाज के प्रति, परिवार के प्रति क्या होना चाहिए बेटा, समर्पित। तो आज मैं इसके शब्दार्थ और आपको कुछ प्रश्न भेजूँगी जो आप अपनी उत्तर पुस्तिका में सुंदर लेखन में लिखेंगे। धन्यवाद।